नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके ही अपने यूट्यूब चैनल DreamcrickGuru में। आज हम बात करने वाले हैं जो मुकाबला होने वाला है सिडनी सिक्सर्स और पर्थ स्कॉचर्स के बीच में, इसके बारे में क्या कुछ चेंजेस होने वाले हैं दोनों ही टीमों में दोस्तों, क्या मनरो खेलेंगे या शॉन मार्श नहीं खेलेंगे, सभी के बारे में हम डिटेल से इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। लेकिन यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और बेल आइकन प्रेस कर देना है, जिससे हमारे लेटेस्ट वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए बात करते हैं यहाँ पर सबसे पहले वेन्यू के बारे में। जैसे कि आपको पता है कि मानुका ओवल कैनबरा में मुकाबला होने वाला है, जो कि आमतौर पर एक स्कोरिंग विकेट है। इस सीजन पर काफी हाई स्कोरिंग मैच यहाँ पर देखने को आपके लिए मिले। आप देख सकते हो टोटल यहाँ पर बारह मुकाबले खेले गए हैं। यहाँ पर बारह मुकाबले खेले गए हैं, इनमें से छह पहले बल्लेबाजी करने वाले ने और छह सेकंड बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते हैं। दोस्तों यदि फर्स्ट इनिंग एवरेज स्कोर के बारे में बात की जाए तो आप देख सकते हो एक सौ सत्तर रन, जबकि इसी टूर्नामेंट के बारे में बात की जाए तो अभी तक खेले गए सात मुकाबलों में एक सौ चौहत्तर फर्स्ट इनिंग में बना है, वहीं सेकंड इनिंग्स में वन फोर्टी थ्री यहाँ पर बनाया। तो संभवतः जो पहले बल्लेबाजी करे दोस्तों वो एक आपके लिए हाई स्कोरिंग मुकाबला देखने को मिल सकता है। बात करें स्कोरिंग पैटर्न की वेन्यू की तो आप देख सकते हो एक सौ पचास और एक सौ पचास से नीचे दो बार, एक सौ उनहत्तर से एक सौ, सॉरी, एक सौ पचास से एक सौ उनहत्तर तक चार बार, वहीं एक सौ सत्तर से एक सौ नवासी तक चार बार, और दोस्तों संभवतः आपके लिए एक सौ सत्तर से एक सौ नवासी तक ही स्कोर देखने को मिल सकता है। उसके अलावा बात की जाए वन नाइन्टी एबव एक बार मात्र स्कोर बनाए। यदि हेड टू हेड मुकाबलों के बारे में बात की जाए टोटल सोलह मुकाबले खेले गए हैं दोनों ही टीमों के बीच में। इनमें इनमें सिडनी सिक्सर ने छह मुकाबले और पर्थ स्कॉचर्स ने नौ मुकाबले विन कर कर दिए हैं। मतलब पर्थ स्कॉचर्स का पड़ला कहीं ना कहीं भारी है। हालांकि दोस्तों इस टूर्नामेंट में दोनों ही टीमों ने अच्छा दोस्तों खेला है। एक टीम पहले पायदान पर है जबकि दूसरी टीम दोस्तों थर्ड पायदान पर है। तो आपके लिए एक अच्छा मुकाबला देखने को मिल सकता है। यदि बात की जाए दोस्तों यहाँ पर टीम न्यूज के बारे में तो सिडनी सिक्सर की ओर से कोई चेंजेस नहीं होगा, जबकि दोस्तों आपके लिए पर्थ स्कॉचर्स की तरफ मुनरो आपके लिए ऐड कर दिए गए हैं, तो संभवतः आपके लिए खेलते हुए नजर आ जाएं। जिस टाइम दोस्तों ये बाहर हुए थे इन्होंने पचास रन बनाए थे। मिचेल मार्श आपके लिए खेलते हुए नजर नहीं आएंगे दोस्तों, ये चोटिल हो गए हैं। अब इनकी जगह टीम किसे मौका देती है वो आफ्टर टॉस आपके लिए Telegram channel पर अपडेट कर दिया जाएगा। तो प्लीज आप टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा, टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों। टेलीग्राम से जुड़ने के लिए लिंक के थ्रू जुड़ सकते हो या टेलीग्राम पर जाकर सर्च करिए DreamcrickGuru. जैसे ही आप हमारे चैनल का नाम सर्च करोगे आपके लिए हमारा चैनल मिल जाएगा, आप वहां जाके दोस्तों चैनल पर जुड़ सकते हो। चैनल से जुड़ना इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि आफ्टर टॉस, जी हाँ दोस्तों आफ्टर टॉस मेरे पास जो भी इन्फॉर्मेशन आती है मैं वो हमारे Telegram channel पर ही आपके लिए प्रोवाइड कराता हूँ, तो प्लीज़ आप टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाएं। अब बात करते हैं सिडनी सिक्सर के संभावित ग्यारह बैटिंग ऑर्डर लास्ट परफॉर्मेंस के बारे में। तो आपने देखा हो लास्ट मैच में जॉस फिलिप ने शानदार चौंसठ रन की इनिंग्स खेल कर दी थी। उससे पहले दोस्तों एक बार इकतालीस, एक बार अड़तालीस, मतलब ठीक ठाक परफॉर्मेंस कर कर इन्होंने दिया है, तो आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। लास्ट मैच में जस्टिन एवेंडा को मौका दिया गया था, इन्होंने दस बॉल में सत्रह रन की इनिंग्स खेलकर दी थी। जेम्स विंस पूरे टूर्नामेंट में अभी तक तो फॉर्म में नहीं देखे, हालांकि पहले ही मैच में अच्छा किया था, सड़सठ रन किए थे, लेकिन उसके बाद दोस्तों इतना अच्छा परफॉर्मेंस इन्होंने कर कर नहीं दिया। लेकिन प्लेयर काफ़ी बड़े हैं, आपके लिए कभी भी कितना भी बड़ा परफॉर्मेंस कर कर दे सकते हैं। आप चाहो तो एक आध अपनी ग्रैंड लीग की टीम में इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। डैनियल ह्यूज दोस्तों कुछ अच्छी इनिंग्स आई, लेकिन उसके बाद कुछ फेलुअर भी इनके आए हैं। मतलब एक मिले जुले प्लेयर हैं, यदि आप इन्हें बिल्कुल ट्राई करना चाहते हो दोस्तों कर सकते हो अपनी स्मॉल लीग की टीम में। उसके अलावा जॉर्डन सिल्क, जितना इन्हें मौका मिला है उतना अच्छा ये खेले हैं दोस्तों। नंबर पाँच पर बल्लेबाजी करते हैं और कम ही मौका आता है। यदि लास्ट की तीन इनिंग्स हटा दी जाए तो इससे पहले दोस्तों इन्होंने शानदार बल्लेबाजी की थी। तो आप एक रिस्क ले सकते हो दोस्तों, जो डिफरेंट प्लेयर होता है, जैसा कि मैं बोलता हूँ कि आप एक डिफरेंट प्लेयर पर रिस्क ले सकते हो, वो जॉर्डन सिल्क आपके लिए हो सकते हैं। डैनियल क्रिश्चियन दोस्तों इन्होंने बॉलिंग से और बल्लेबाजी बल्लेबाजी से दोनों से ठीक ठाक परफॉर्मेंस कर कर दिया है। हालांकि लास्ट के दो मुकाबलों से इन्हें विकेट नहीं मिले, लेकिन दोस्तों इन्होंने एक मुकाबले में बल्लेबाजी की, लास्ट मैच में भी अच्छी बल्लेबाजी की, पंद्रह रन बनाए मात्र पांच गेंदों पर, उससे पहले इकसठ रन बनाए, उससे पहले एक विकेट। तो आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। डेथ ओवर में गेंदबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे ज़्यादातर जैक बॉल। जैक बॉल को दोस्तों ये तीन विकेट तो बिल्कुल तुक्के मिले थे, लास्ट ओवर में मिले थे। इससे पहले सिर्फ इन्होंने एक विकेट निकाला और लास्ट का एक विकेट जरूर इनकी मेहनत का विकेट आप लगा सकते हो, लेकिन जो तीन विकेट मिले थे वो बिल्कुल तुक्के में मिले थे। बात करें दोस्तों यहाँ पर कार्लोस ब्रैथवेट चार विकेट चटका है दोस्तों, इन्होंने एवरेज परफॉर्मेंस कर कर दिया है। यदि आप इन्हें अपनी स्मॉल लीग की टीम में ट्राई करना चाहते हो तो कर सकते हो, अदरवाइज इन्हें अवॉइड कर कर भी चल सकते हो। डॉरियस ने लास्ट के दो मुकाबले नहीं खेले हैं दोस्तों, इस मुकाबले में इन्हें मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा आपके लिए Telegram channel पर अपडेट कर दिया जाएगा। तो प्लीज़ आप टेलीग्राम जुड़ जाइए, टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। स्टीव ओकीफ ने अच्छी गेंदबाजी कर कर दिए, आप यहाँ पर देख सकते हो तीन विकेट, दो विकेट, दो विकेट, तो आप भी इनको अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके अलावा लॉयड लॉयड पॉपे हैं, इन्होंने भी लास्ट मुकाबले में एक विकेट निकाला, उससे पहले जीरो विकेट, उससे पहले दो विकेट। और दोस्तों यहाँ पर ड्वेरियस की जगह मौका दिया जा रहा है जैक्सन बर्ड को। जैक्सन बर्ड ने अपने खेले गए तीन मुकाबलों में दो विकेट यहाँ पर निकाले। और दोस्तों यहाँ पर किसी को भी मौका दिया जाएगा, आपके लिए टेलीग्राम पर अपडेट कर दिया जाएगा। तो प्लीज़ आप टेलीग्राम से जुड़ जाइए, लिंक आपको टेलीग्राम की वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। चलिए बात करते हैं यहाँ पर पर्थ की संभावित ग्यारह के बारे में। पर्थ की संभावित ग्यारह के बारे में बात करें, लास्ट मैच में लिविंग स्टोन और दोस्तों जेसन रॉय ने दोनों ने शानदार बल्लेबाजी की थी। लिविंग स्टोन ने आपके लिए चौवन बनाकर दिए थे, वहीं जेसन रॉय ने आपके लिए चौहत्तर रन की इनिंग्स खेलकर दी थी। जॉश इंग्लिस भी अच्छे फॉर्म में दिख रहे हैं, पिछले कुछ मुकाबलों से अच्छा ये करते हुए नजर आ रहे हैं। तो आप इन तीनों को डेफिनेटली अपनी स्मॉल लीग की टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके अलावा बात करें कॉलिन मुनरो। कॉलिन मुनरो यदि आपके लिए खेलते हैं तो आपके लिए बेहतरीन पिक हो जाते हैं। लास्ट मैच में पचास बनाए, उससे पहले बावन बनाए, लास्ट मुकाबला नहीं खेले थे, जो लास्ट मुकाबला खेले थे दोस्तों उसमें पचास बनाए थे। इस मैच में ये वापसी करते हुए नजर आ जाएंगे। इनके बारे में जो भी कंफर्म न्यूज आएगी आपके लिए यहाँ पर Telegram channel पर अपडेट कर दी जाएगी। उसके अलावा मिचेल मार्श आपके लिए संभवतः ये खेलते हुए नजर ना आए, क्योंकि लास्ट मैच में ओवर फेंकते हुए चोटिल हुए थे, मात्र तीन बॉल ही ये फेंक पाए थे। उससे इसके दोस्तों इनके इन्हें शायद हैमस्ट्रिंग इंजरी हुई थी। उसके अलावा एस्टन टर्नर आपके लिए शानदार ऑप्शन हो जाते हैं, आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। यदि मिचेल मार्श नहीं खेलते तो एस्टन टर्नर अपने आप को प्रमोट करेंगे और नंबर पाँच पर ही बल्लेबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे। उसके अलावा एडन हार्डी हैं, इन्होंने तीन विकेट चटकाया दोस्तों। जेर रिचर्डसन लगातार आपके लिए विकेट चटका कर दे रहे हैं, आप चाहो तो इन्हें भी अपना कैप्टन वाइस कैप्टन चूज कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अपनी स्मॉल लीग की टीम में इन्हें भी अपना कैप्टन वाइस कैप्टन चूज कर सकते हो। उसके अलावा एंड्रू टाई हैं, आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। डेथ ओवर स्पेशलिस्ट हैं और काफ़ी इंप्रूवमेंट इन्होंने अपनी गेंदबाजी में किया। जेसन बेहरेनडॉर्फ अपने ज़्यादातर ओवर दोस्तों शुरुआत में ही करते हुए नजर आ जाएंगे, तो जेसन बेहरेनडॉर्फ को आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। विकेट निकाले हैं दोस्तों, गेंदबाज शानदार है, विदाउट हेजिटेशन आपके लिए गेंदबाज अच्छे हैं। उसके अलावा फवाद अहमद, इन्होंने इतना अच्छा परफॉर्मेंस कर कर नहीं दिया है। तो चलिए बात करें दोस्तों हमारी dream11 Team के बारे में। सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर बल्लेबाजी section, sorry wicket keeping section की। विकेट कीपिंग सेक्शन में जॉश फिलिप और जॉश इंग्लिस दोनों ही अच्छा ऑप्शन हो जाता है दोस्तों। अगले दो आपके लिए खेलती हुई नजर नहीं आएंगे, तो मैं इन दोनों को फिलहाल की स्थिति में ट्राई कर कर चल रहा हूँ। जॉश फिलिप आपके लिए ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे, अच्छा परफॉर्मेंस किया, और जॉश इंग्लिस आपके लिए फर्स्ट डाउन बल्लेबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे। अच्छा ऑप्शन है दोस्तों, दोनों ही स्मॉल लीग के लिए आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। ग्रैंड लीग में आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो। बल्लेबाजी सेक्शन के बारे में बात करें तो जेसन रॉय बिल्कुल वन ऑफ the आपके लिए बेस्ट चॉइस हो जाती है। कुछ पिछले कुछ मैचों से फंसे फंसे हुए लग रहे थे, लेकिन पिछले मुकाबले में जो बल्लेबाजी इन्होंने की है उससे लग रहा था कि बिल्कुल इन्होंने फॉर्म में वापसी की। अब कॉलिन मनरो खेलेंगे या नहीं खेलेंगे दोस्तों आपके लिए टेलीग्राम पर अपडेट कर दिया जाएगा। उसके अलावा डैनियल ह्यूज आपके लिए अच्छा ऑप्शन है और जेम्स विंस, जेम्स विंस को और डैनियल ह्यूज में से इन दोनों में से आपको एक ट्राई करना है। अब वो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप किसे अपनी टीम में ट्राई करना चाहते हो। मैं जेम्स विंस को अपनी टीम में ट्राई कर रहा हूं दोस्तों। एक बार फिर मैं थोड़ी सी रिस्क ले रहा हूं क्योंकि बल्लेबाजी सेक्शन में जॉर्डन सिल के अलावा मुझे इतना अच्छा ऑप्शन नहीं है कि डैनियल ह्यूज का रिप्लेसमेंट या दोस्तों जेम्स विंस का रिप्लेसमेंट मिले, तो मैं यहाँ पर आपके लिए जेम्स विंस को अपनी टीम में ट्राई कर रहा हूँ। यहाँ पर कॉलिन मनरो को मैं अपनी टीम में ट्राई कर रहा हूँ क्योंकि मेरे हिसाब से दोस्तों 99% आपके लिए खेलती हुई नजर ही आ जाएंगे। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर आपके लिए ऑलराउंडर सेक्शन के बारे में। ऑलराउंडर सेक्शन के बारे में बात करें तो डैनियल क्रिश्चियन को डेफिनेटली ट्राई करूंगा। यहाँ से मिचेल मार्श को मुझे ट्राई नहीं करना क्योंकि दोस्तों इनको इंजरी हुई थी और इनके बारे में कंफर्म न्यूज आएगी आपके लिए टेलीग्राम पर अपडेट कर दी जाएगी। उसके अलावा बात करें लिविंग स्टोन को मैं अपनी टीम में यहाँ पर ट्राई करने वाला हूँ। अब आपके पास यहाँ पर ऑप्शन अवेलेबल हैं, एरोन हार्डी ऑप्शन अवेलेबल है दोस्तों यहाँ पर आपके लिए कार्लोस ब्रैथवेट, दोनों ही अच्छे ऑप्शन है। आप चाहो तो इन दोनों को अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। फिलहाल की स्थिति में इन दोनों को अवॉइड कर कर चल रहा हूँ। चलिए बात करें दोस्तों हमारे जो dream eleven sorry my fab eleven के बारे में। इसकी लिंक दोस्तों वीडियो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। डाउनलोड कर कर आपके लिए हमारा referral code Raj one two three code डालना है। इससे आपके लिए पचास रुपये कैश बोनस आ जाएगा। बहुत शानदार एप्लीकेशन है, आप एक बार जरूर से ट्राई कर कर देखिएगा दोस्तों। इस बार खेलने के लिए आप लो एंट्री फीस, एक से दो मिनट में बैंक विड्रॉ, उसके अलावा लो कंपटीशन, और दोस्तों आपने देखा होगा कि क्रेडिट इशू का इसमें फेस नहीं करना पड़ेगा, जो कि आपके लिए dream11 में करना पड़ता है। आप यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर एक नज़ारा यहाँ पर देख सकते हो एंट्री फीस का कि इसमें कितनी कम एंट्री फीस आपसे चार्ज करता है, जबकि जहीं आप कहीं किसी अन्य प्लेटफॉर्म पर खेलोगे तो आपके लिए बहुत सारी एंट्री फीस यहाँ पर चार्ज करनी पड़ती है। तो आप एक बार माई फैब इलेवन जरूर ट्राई करिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। इसकी टीम का आपके लिए डायरेक्ट फाइनल प्रीव्यू हमारे Telegram channel पर मैं प्रोवाइड करा दूंगा, तो प्लीज़ आप टेलीग्राम से जुड़ जाइए। टेलीग्राम की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। चलिए बात करते हैं यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन की। बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो जय रिचर्डसन आप बिल्कुल डेफिनेटली अपनी अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो और as a captain vice captain भी आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, क्योंकि दोस्तों ऐसे गेंदबाज हैं आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टन में भी ये निराश नहीं करने वाले। उसके अलावा बात की जाए दोस्तों यहाँ पर स्टीपो की अच्छे ऑप्शन है, आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। अपने लगभग तीन ओवर दोस्तों शुरुआत में ही करते हुए नजर आ जाएंगे। अपने दो ओवर ये लगभग दोस्तों आपके लिए पावर प्ले में करते हुए नजर आ जाएंगे, दो ओवर बिना पावर प्ले करते हुए नजर आ जाएंगे। एंड्रू टाई जैसा कि मतलब मैंने बताया कि डेथ ओवर स्पेशलिस्ट हैं दोस्तों, डेथ ओवर में ज़्यादा गेंदबाजी करते हैं, तो यहाँ पर इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर रहा हूँ। उसके अलावा बेंड्रॉप को यदि आप ट्राई करना चाहते हो तो एंड्रू टाई की जगह बिल्कुल कर सकते हो। जैक्सन बॉल दोस्तों इन्हें लेने का सिर्फ एकमात्र दोस्तों रीज़न है, वो है क्या कि ये डेथ ओवर में गेंदबाजी करेंगे और वहाँ चांस बढ़ जाते हैं। जैसा कि मैंने बताया एक मैच के लास्ट ओवर में इन्होंने तीन विकेट निकाले तो वहाँ चांस बढ़ जाते हैं, अदरवाइज इन्होंने इतनी अच्छी गेंदबाजी तो अभी तक इस टूर्नामेंट में नहीं की। लेकिन यदि इनकी जगह वैन डोरियस खेलते हैं तो मैं बिल्कुल इन्हें अपनी टीम में ट्राई करने वाला हूं। उसके अलावा जैक्सन बर्ड को ट्राई करूंगा और जैक बॉल को अपनी टीम में ट्राई करूंगा। अब बात कर लें दोस्तों यहाँ पर और ऑप्शंस के बारे में, तो और इतना अच्छा ऑप्शन आपके पास अवेलेबल नहीं है। अब बात करें दोस्तों यहाँ पर आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टन के बारे में। कैप्टन वाइस कैप्टन के बारे में बात की जाए तो दोस्तों आप यहाँ पर डेनियल क्रिश्चियन को अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके अलावा आप जेसन रॉय को अपनी टीम में as a captain vice captain try कर सकते हो। और दोस्तों यहाँ पर लास्ट मैच के हिसाब से लिविंग स्टोन ने भी अच्छी बल्लेबाजी की, तो आप इनके लिए कुछ अच्छे ऑप्शन ही हो जाते। और जो कंफर्म कैप्टन वाइस कैप्टन होंगे दोस्तों वो आपके लिए आफ्टर टॉस हमारे Telegram channel पर अपडेट कर दिया जाएगा, तो प्लीज़ आप टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा। टेलीग्राम की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहां जाकर Telegram channel ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि आफ्टर टॉस जो कंफर्म कैप्टन वाइस कैप्टन होते हैं टेलीग्राम पर ही आपके लिए मिलते हैं। दोस्तों यदि वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।